हेलो साथियों, welcome to royal study. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक 2023 के स्पेशल एग्जाम के लिए नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं। प्रैक्टिस सेट सेकंड हमारा ये रहेगा साइंस का। इससे पहले हम प्रैक्टिस सेट वन कवर करवा चुके हैं आपको, अगर आपने नहीं देखा है तो यहाँ पर आई बटन पर आपको लिंक दे देंगे, आप डायरेक्टली क्लिक करके उन वीडियोस को भी जरूर से देख लीजिएगा। गाइस, सीधे सीधे आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस आएंगे ये यहीं से आएंगे, सीधे सीधे 110% हम गारंटी के साथ कह सकते हैं, क्योंकि अब तक जितनी भी एग्जाम हुई है पूरी में ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे गए हैं। क्लियर है? तो साइंस का हमारा सेकंड प्रैक्टिस सेट रहेगा। एग्जाम भी अब पास में आ चुकी है आपकी, ज़्यादा टाइम अब बचा नहीं हुआ है, तो जल्दी से इन सभी क्वेश्चंस को आप अच्छे से कर लीजिएगा फटाफट। आइए स्टार्ट करते हैं हम। इस वीडियो के पीडीएफ एप्लीकेशन पर मिल जाएगी, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसके लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यह हमारी एमपी कांस्टेबल MP पुलिस आरक्षक की स्पेशल TEST SERIES है। अगर इनरोल नहीं किया है तो कर लीजिएगा, लास्ट टाइम ऑफर है, काफी अच्छे स्पेशल ऑफर भी चल रहे हैं और लेटेस्ट है, बिल्कुल नए पैटर्न पर बेस्ड है, है ना। नए पैटर्न के जो क्वेश्चन आ रहे हैं सेम पैटर्न है। डेमो जरूर से चेकआउट करिएगा, कोई डाउट कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। फाइनली स्टार्ट करते हैं गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए हमारे पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन हमारा निकल कर आ रहे हैं, पशुओं विशेषता दुधारू गो के अनुपूरक भोजन के रूप में मुख्य प्रयुक्त जैव उर्वरक कौन सा है? तो देखिए, पशुओं विशेषता दुधारू गो के अनुरूपक भोजन के रूप में प्रयुक्त जैव उर्वरक जो होता है ये कौन सा है? तो ये आपका एजोला है। एजोला हमारा बी ऑप्शन इस क्वेश्चन के साथ में सही जवाब चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा निकल कर आ रहा है, निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है? तो मानव शरीर की सबसे छोटी जो हड्डी है इसका नाम है स्टेपीज। आप सभी को I think ये पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सा लवण मानव हड्डियों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो मानव हड्डियों में सर्वाधिक मात्रा में कैल्शियम क्लोराइड पाए, फास्फेट पाया जाता है। कैल्शियम फास्फेट यहाँ से हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दांतों पर जमी परतें बनी रहती है। तो दांतों पर जमी परतें जो बनी रहती है ये बनी रहती है भोजन के कण, थूक और मुख अम्ल और बैक्टीरिया से ये जो है परतें जमी रहती है या बनी रहती है। रक्त का थक्का बनने में फाइब्रि देखिए फाइब्रिनोजेन को फाइब्रिन में परिवर्तित परिवर्तन के में भाग लेने वाले एंजाइम कौन सा है? तो इसमें भाग लेने वाला जो एंजाइम है थ्रोम्बिन ये होता है। थ्रोम्बिन एंजाइम होता है जो कि फाइब्रिनोजेन को फाइब्रिन में परिवर्तित के परिवर्तन में भाग लेता है, तो थ्रोम्बिन इसको बोला जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। गाइज, इस वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले बता दें, हमारी पुलिस कांस्टेबल की स्पेशल TEST SERIES है लेटेस्ट पैटर्न की, इनरोल नहीं किया कर लीजिएगा। कोई डाउट है कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। डेमो डला हुआ है, सारी चीज़ें आपको ए टू जेड एप्लीकेशन पर मिल जाएगी, वहां पर जाकर चेकआउट कर लीजिएगा। ये हमारी एमपी एसआई की स्पेशल TEST SERIES है मध्य प्रदेश पुलिस सब इंस्पेक्टर की, तो इसका डेमो भी जाकर चेकआउट करिएगा, नए पैटर्न पर बेस्ड है। कोई डाउट है कुछ क्वेरीज है तो इन नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये हमारी एमपी करंट अफेयर, देखिए ये एमपी जी की TEST SERIES है एमपी जीके की, और ये एमपी करंट अफेयर की ई बुक है 2023 की, बिल्कुल लेटेस्ट टेस्ट माफ़ कीजिएगा ई बुक है है ना। और सारा डेटा इसमें मिल जाएगा, जनवरी से दिसंबर तक का पूरा करंट अफेयर इसमें डला हुआ है, एक सिंगल क्वेश्चन यहाँ से बाहर नहीं आएगा। मंथली ई बुक अपडेट होती है ये आपकी, और ये 2022 की बुक है, ये 2021 की है, तो इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में, एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इनके बारे में आप कंप्लीट डिटेल ले सकते हैं। टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसके भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रकाश संश्लेषण में सूर्य के प्रकाश की कौन सी रश्मियों का पर्णहरित द्वारा सर्वाधिक उपयोग किया जाता है? तो इसमें से लाल जो आपका कलर है, लाल है ना, लाल, इसका पर्णहरित द्वारा सर्वाधिक उपयोग किया जाता है। तो यहाँ से हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक निगरन और उल्टी नियमन केंद्र है? तो इसमें से सही जवाब रहेगा मेडुला ऑब्लांगेटा, यहाँ से हमारा करेक्ट आंसर रहेगा option number C. Next question है, मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी जो ग्रंथि है इसका नाम है पिट्यूटरी। पिट्यूटरी यानी कि डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्लोरोफिल पर्णहरित में पाया जाता है, यानी कि क्लोरोफिल में क्या पाया जाता है? तो मैग्नीशियम हमारा करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेंगू बुखार में मानव शरीर में निम्न में से किसकी कमी हो जाती है? डेंगू बुखार में मानव शरीर में प्लेटलेट्स जो है ये गिर जाते हैं, प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है, तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मस्तिष्क तथा मेरु रज्जु पर चढ़ी झिल्ली में सूजन आ जाने से होने वाला रोग कौन सा है? तो इस मस्तिष्क और तथा मेरु रज्जु पर चढ़ी हुई झिल्ली में सूजन आ जाने के कारण होने वाला जो रोग है इसको बोला जाता है मेनिनजाइटिस। मेनिनजाइटिस यानी कि डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए इनमें से पोटेशियम जो है ये एक आवश्यक खनिज है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने नैनो टेक्नोलॉजी शब्द का प्रयोग किया और कब किया? तो इनमें से नैनो टेक्नोलॉजी शब्द का जो प्रयोग किया ये किया गया 1974 में, किसके द्वारा? नेरियो टानीगुची के द्वारा। तो नेरियो नोरियो टानीगुची ने 1974 में इस शब्द का प्रयोग किया था। बी ऑप्शन सही जवाब रहेगा। लौंग पौधे के निम्न में से किस भाग से प्राप्त होते हैं? तो लौंग जो होते हैं ये पौधे के पुष्प, शुष्क पुष्प जो कली होती है, शुष्क पुष्प कली, इससे प्राप्त होते हैं। तो डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन निकल कर आ रहा है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश के अदृश्य भाग से प्रकाश संश्लेषण किया जाता है कुछ, तो यहाँ से हमारा करेक्ट आंसर रहेगा bacteria. C option correct answer यहाँ से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन डीएनए में न्यूक्लियोटाइड का भाग नहीं है, है ना? निम्न में से कौन डीएनए में न्यूक्लियोटाइड का भाग नहीं है? सही जवाब इस क्वेश्चन का जो रहेगा ये रहेगा एनिमो अम्ल, यानी कि डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है।
अगला क्वेश्चन पूछा गया है, कोशिका झिल्ली किसमें पाई जाती है? तो कोशिका जो झिल्ली पाई जाती है ये पादप एवं पशु कोशिका दोनों में पाई जाती है। पादप एवं पशु कोशिका दोनों में कोशिका झिल्ली पाई जाती है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादप वृद्धि अनुमापन के साथ जिस भारतीय वैज्ञानिक का नाम लिखा जाता है वे कौन है? तो सही जवाब रहेगा जे सी बोस। यहाँ से हमारा सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, मेडल ने, मेंडल ने मटर के कुल कितने लक्षणों का वंशागति अध्ययन किया? तो मेंडल के सात जो लक्षण है, सात लक्षण इनका वंशागति अध्ययन किया है। तो यहाँ से हमारा बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, निम्न में से किसमें कोशिका में अच्छी तरह से व्यवस्थित न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है? तो इनमें से बैक्टीरिया आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number D bacteria. Bacteria कोशिका में अच्छी तरह से व्यवस्थित न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसमें अर्धसूत्री विभाजन होता है? अर्धसूत्री विभाजन जो होता है इनमें से पुंकेसर में होता है। पुंकेसर यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, इसमें अर्धसूत्री विभाजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका भित्ति का प्रमुख अवयव क्या है? कोशिका भित्ति का प्रमुख जो अवयव है ये है cellulose. Cellulose B option correct answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिकाओं में एवं ओ का विखंडन कहाँ होता है? कोशिकाओं में, है ना, कोशिकाओं में देखिए मैं आपको थोड़ा सा क्वेश्चन इनकम्प्लीटेड है, मैं पूरा कवर करवा दूं। कोशिकाओं में सी ओ टू है ना, सी ओ टू एवं एच टू ओ इसका विखंडन कहाँ पर होता है, ये क्वेश्चन आपका है। कोशिकाओं में सी ओ टू एवं एच टू ओ का विखंडन कहाँ होता है? तो सही जवाब इस क्वेश्चन का रहेगा माइटोकॉन्ड्रिया में। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का लिए सही जवाब आपका रहेगा। कोशिका भित्ति में कौन सा पदार्थ नहीं पाया जाता है? तो कोशिका भित्ति में प्रोटीन जो होता है ये नहीं पाया जाता है। तो फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब यहाँ से रहेगा। अगला क्वेश्चन है, पौधों की लंबाई में वृद्धि के लिए निम्न में से कौन सा आवश्यक नहीं है? पौधों की लंबाई के लिए इसमें से सोडियम जो है ये आवश्यक नहीं है। बाकी कैल्शियम, नाइट्रोजन, फास्फोरस ये सभी पौधों की लंबाई में वृद्धि के लिए आवश्यक होते हैं, सोडियम नहीं है, इसलिए बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, अगला क्वेश्चन है, कीट किससे संबंधित है? कीट जो संबंधित है ये आर्थ्रोपोडा से संबंधित का रहेगा। Arthropoda D option correct answer यहाँ से हो जाएगा। गाइज हम नेशनल का पूरा करंट अफेयर आपको एग्जाम टाउन चैनल पर कवर करवा रहे हैं। अगर आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है करके रखिएगा, क्योंकि कांस्टेबल के पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी टॉपिक आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं नेशनल करंट अफेयर के, topic wise national current affair आपको कवर करवाए जा रहे हैं। तो आप जरूर से विजिट करिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। सीप मोती किस वर्ग से संबंधित है? ये क्वेश्चन है। सीप मोती जो है ये मोलस्का जो वर्ग है इससे संबंधित है। तो मोलस्का यहाँ से हमारा फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन के लिए सही जवाब रहेगा। प्रोटिस्टा जगत के जीव होते हैं, तो प्रोटिस्टा जगत के जो जीव होते हैं ये यूकैरियोटिक होते हैं। क्या होते हैं? यूकैरियोटिक होते हैं। तो बी ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से रहेगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है हमारा, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन आंशिक मूल परजीवी है? निम्न में से कौन आंशिक मूल परजीवी है? तो अमर बेल अमर बेल एवं आम आपका यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइकेन वे जीव हैं जिसमें, जिनमें कवक के साथ होते हैं। लाइकेन वे जीव है जिसमें कवक के साथ होते हैं, तो कवक के साथ में सेवाल होता है। कवक के साथ में सेवाल होता है तो उसको क्या बोलता है? लाइकेन बोला जाता है। सेवजीवी एक तरह से संबंध ये होता है कवक और सेवाल का, जिसको लाइकेन बोला जाता है। तो क्वेश्चन इस तरह से भी बनेगा कि कवक और सेवाल के सहजीवी संबंध को क्या बोला जाता है? लाइकेन बोला जाता है। लाइकेन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, वृद्धावस्था एवं काल प्रभाव के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विधि को क्या कहते हैं? तो इस विधि को जेरेंटोलॉजी के नाम से जाना जाता है। बी ऑप्शन हमारा यहाँ से सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन है, आर्कियोप्टेरिक्स किस वर्ग के प्राणियों के बीच की योजक कड़ी है? तो आर्कियो, आर्कियोप्टेरिक्स ये जो है सरीसृप तथा पक्षी जो वर्ग है इनके प्राणियों के बीच की योजक कड़ी है। तो सरीसृप तथा पक्षी हमारा यहाँ से बी ऑप्शन सही जवाब रहेगा। घटपर्णी के निम्न भागों में से कौन सा एक घट में रूपांतरित होता है? तो ये रूपांतरित जो होता है ये पत्ता रूपांतरित होता है, पत्ता यानी बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। घटपर्णी के निम्न भागों में से पत्ता जो है ये एक घट के रूप में रूपांतरित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? मानव शरीर का जो अंग है इसमें दीर्घ अस्थि है। बेसिकली ये मानव शरीर का दीर्घ अस्थि में जो अंग है इसमें लसिका कोशिकाएं बनती है। तो हमारा बी ऑप्शन इस क्वेश्चन के लिए सही जवाब हमारा रहेगा। निम्न में से कौन सा पौष्टिक तत्व अस्थि एवं दांतों के निर्माण एवं मजबूती के लिए आवश्यक नहीं है? सही जवाब इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? सही जवाब रहेगा आयोडीन, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही जवाब हो जाएगा। हाइड्रोपोनिक्स क्या है ये आपसे पूछा गया है। तो हाइड्रोपोनिक्स जो है ये मृदविहीन पादप संवर्धन है। मृदविहीन पादप संवर्धन हाइड्रोपोनिक्स ये होता है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है हमारा, एम्फीबिया बताता है। एम्फीबिया बताता है तो जल और स्थल दोनों पर ही रह सकने वाले पशुओं को, जल एवं स्थल दोनों पर ही रह सकने वाले पशुओं को एम्फीबिया बताता है। अफीम का वनस्पतिक नाम क्या है ये आपसे पूछा गया है। सही जवाब रहेगा पेपेवर सोमनीफेरम, आपका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। ये अफीम का वनस्पतिक नाम है, अफीम का वनस्पतिक नाम है पेपेवर सोमनीफेरम। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि पेपेवर सोमनीफेरम किसका वैज्ञानिक नाम या वनस्पतिक नाम है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? इसमें से सही सुमेलित जो वर्ण युग्म नहीं है उसका आपको पहचान करना है।
तो सही जवाब इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? सही जवाब यहाँ से अमरबेल तथा तना परजीवी, बिल्कुल, चंदन जड़ परजीवी, बिल्कुल, कार्किक पादप अजीवी, बिल्कुल, घटपर्णी जलोदभित, यहाँ से हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ये सुमेलित नहीं है, बाकी ये ऊपर के सभी सही है। सिनकोना की छाल से प्राप्त औषधि को मलेरिया का उपचार के लिए प्रयुक्त किया जाता है। जिस कृत्रिम औषधि ने इस प्राकृतिक उत्पाद को प्रतिस्थापित किया वहां आपको बताना है क्या है, तो यह है क्लोरोक्वीन। क्लोरोक्वीन यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, गर्म रुधिर वाले जंतु वे होते हैं जो अपने शरीर के तापक्रम को किस कैसा होता है, तो ये एक हमेशा एक सा बनाए रखते हैं, है ना। गर्म रुधिर वाले जंतु वे होते हैं जो अपने शरीर के तापक्रम को हमेशा एक सा बनाए रखते हैं। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन कीट नहीं है, इसमें से बताना है कौन सा कीट नहीं है, तो मकड़ी कोई भी कीट नहीं है, बाकी तितली, तिलचट्टा, मच्छर ये सभी कीट में आते हैं, मकड़ी नहीं आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, केसर को होता है सूखा मिश्रण, केसर होता है सूखा मिश्रण, तो केसर जो होता है, केसर जो होता है ये फूल के बीज का बनाने वाले भागों का सूखा मिश्रण होता है, यानी कि केसर होता है सूखा मिश्रण फूल के बीज बनाने वाले भागों का। अगला क्वेश्चन है, जल की अधिकतम मात्रा जिसकी पौधों की आवश्यकता होती है, पौधों की आवश्यकता होती है, वह उसे अवशोषण किसके माध्यम से करता है, तो ये जड़ों से बालों, जड़ों से, जड़ों के बालों से अवशोषण करता है, तो यहाँ से हमारा डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत निम्न में से कौन सा है? विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत इसमें से गेहूं अंकुर का तेल आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्लू, देखिए यहाँ पर ब्लू बेबी, ब्लू बेबी नामक प्रदूषण कारित बीमारी पीने वाले जल में निम्न में से किसके अधिक विद्यमान होने के कारण होती है? ब्लू बेली, ब्लू बेली है ये ब्लू बेबी, तो ये नाइट्रेट के कारण होती है, जल में नाइट्रो, नाइट्रेट के अधिक विद्यमान के कारण ये बीमारी होती है। उन देशों के में जहाँ के लोगों का मुख्य खाद्य खाद्यान्न पालिश किया हुआ चावल है, लोग पीड़ित होते हैं, तो वहाँ के जो लोग पीड़ित होते हैं वो बेरी बेरी रोग से पीड़ित होते हैं। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। कोबाल्ट 60 आमतौर पर विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है। ये जो 60 है कोबाल्ट 60, ये गामा किरणें, गामा किरणें उत्सर्जित करता है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। मधुमेह के उपचार हेतु प्रयुक्त हार्मोन्स इंसुलिन का आविष्कार किसने किया? तो इसका आविष्कार किया एफ जी बैटिंग ने। एफ जी बैटिंग यहाँ से हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। गोल्डन चावल एक प्रचुर स्रोत है, तो गोल्डन चावल जो है विटामिन ए का एक प्रचुर स्रोत है, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से सही जवाब रहेगा। गाइस इस वीडियो में अपन टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस अब तक आपको कवर करवा चुके हैं, है ना। फिफ्टी क्वेश्चंस इस वीडियो में अपन ने कवर किए हैं।
अब आपको आइडिया लग चुका होगा कि किस तरह के क्वेश्चन हम आपको कवर करवाने हैं और किस तरह की ये वीडियो सीरीज़ है। आपको अगर पसंद आई है वीडियो सीरीज़ तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी, ताकि हमें सपोर्ट मिले, मोटिवेशन मिले, है ना। गाइज हमारी ऑनलाइन TEST SERIES है एमपी कांस्टेबल के लिए, अगर आपने इनरोल नहीं किया है कर लीजिएगा। लास्ट टाइम ऑफर है, काफ़ी अच्छा स्पेशल ऑफर चल रहा है। कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये हमारी एमपीएसआई की स्पेशल TEST SERIES है, बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पर। ये हमारी MP GK की TEST SERIES है। ये MP करंट अफेयर की ई बुक है 2023 के, मध्य प्रदेश के करंट अफेयर की, ये 2022 की है और ये 2021 की अवेलेबल है। इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में डलेगी। एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप सबसे पहले इनके बारे में कंप्लीट डिटेल ले सकते हैं। टेलीग्राम को भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा। क्लियर है? तो गाइज इस वीडियो को लाइक करना ना भूले, शेयर करना ना भूले और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखें ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। और अपना कीमती सुझाव देना ना भूले, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा ताकि हम आपको लिए नेक्स्ट जो वीडियो लेकर आए उसमें और अच्छी तरीके से आपको सारी चीज़ें कवर करवा पाएँ। क्लियर है? तो गाइज मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।